हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं बाज़ार में मिलने वाले महंगे नमकीन की रेसिपी लेके आई हूँ और ये रेसिपी ना बनाना इतना आसान है कि कोई भी इसे घर पे कम से कम समानों से बना के तैयार कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा सामान भी नहीं लगती है, ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं होते हैं और कम से कम समानों से बन के तैयार हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, नमकीन बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले ली हूँ सौ ग्राम की इतना चने दाल और चने दाल को ना मैं दो से तीन पानी में फ्रेश करके धो ली हूँ। उसके बाद ना मैं इसमें पानी डाल दी, यानी दाल से थोड़ा ऊपर पानी डालना है। उसके बाद मैं इसमें डाल दी एक छोटी चम्मच बेकिंग सोडा। अच्छी तरह से मैं दाल को मिला लूँगी। उसके बाद ना मैं इसे पूरे रात तक मतलब छोड़ दूँगी ढक के, ताकि जो दाल है वो अच्छी तरह से फूल के तैयार हो जाए। तो फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा डालना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। उसे डालने से ना दाल हल्के हो जाते हैं और अच्छी तरह से आपकी क्रिस्पी करारी चटपटा नमकीन बनके तैयार हो जाती है। तो देख सकते हैं मेरे जो चने की दाल है वो अच्छी तरह से भीग के तैयार हो गए हैं, यानी फूल गए हैं। तो मैं इसे दो से तीन पानी में फ्रेश करके धो ली हूँ और इसे जो इसके एक्स्ट्रे पानी थे ना तो मैं उसे निकाल ली हूँ। तो फ्रेंड्स, अब चलिए मैं इसके आगे की तैयारियाँ कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ एक बड़ा सा बर्तन, उसमें छन्ना। तो देख सकते हैं बीच बीच में मेरे मतलब जो बेटे हैं ना वो भी मतलब मेरा हेल्प कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे सारे छन्ने में ना दाल को रख दिए और जब तक उसका पानी निकलेंगे ना तब तक मैं यहाँ पे कॉटन का कपड़ा ले ली हूँ और दाल को ना हल्के हल्के हाथों से कॉटन के कपड़े के ऊपर मैं फैला दी हूँ और पंखे के नीचे मैं इस टॉवेल को रख दी हूँ ताकि जो इसके एक्स्ट्रे पानी है ना वो अच्छी तरह से सूख जाए। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे गैस को ऑन कर ली हूँ और कढ़ाई को रख दी। कढ़ाई में डाल दिए तेल। गैस की फ्लेम को मैं मीडियम में रखी हूँ। जब तक तेल गर्म हो जाएंगे ना तब तक मैं इधर दाल को अच्छी तरह से पोंछ ली हूँ ताकि इसमें हल्के से पानी वगैरह भी ना रहे। तो देख सकते हैं दाल एकदम से बढ़िया से सूख के तैयार हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, जो तेल है ना वो भी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ छन्नी और छन्नी में डाल दी हूँ मैं यहाँ पे मूँगफली। तो मूँगफली भी मैं यहाँ पे ना कम से कम सौ ग्राम के ही इतना ली हूँ। तो दाल तो फूलने के बाद वो डबल हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे मूँगफली सौ ही ग्राम मतलब यूज़ करी हूँ। और मतलब ऐसे छन्नी को तेल में डुबाते हुए फिर ऊपर कर लेना है, फिर डुबाना है, फिर ऊपर करना है। यानी जो मूंगफली है ना उसमें मतलब हल्का सा क्रैक्स आनी चाहिए। उसका सुगंध से मतलब सेंट से ही पता चल जाता है कि जो मूंगफली है वो अच्छी तरह से मतलब पक गए हैं। तो सारे मूंगफली को मैं फ्राई करके निकाल ली हूँ। उसके बाद ना मैं वही छन्नी में डाल दिए चने वाली दाल। और फ्रेंड्स देख सकते हैं अभी इससे कितना झाग आ रहे हैं ना। जब झाग इसका बंद हो जाएंगे ना तो सारी जो दाल है वो तेल के ऊपर आ जाएंगे और मतलब इसके झाग मतलब कम हो जाएंगे। अगर आपको ऐसे भी पता ना चले ना तो आप एक दाल को ऐसे उंगली में ले लें, उसे दबा के देखें। अगर दाल अच्छी तरह से टूट जाए तो उससे पता चलता है दाल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो देख सकते हैं सारे दाल मतलब तेल के ऊपर आ गए ना और इसमें जो झाग बन रही थी वो भी कम हो गई। ये देखिए फ्रेंड्स।
तो चलिए अब मैं इस दाल को अच्छी तरह से छान के मैं इसे रख देती हूँ और जो और भी दाल एक्स्ट्रे बचे हुए हैं ना तो मैं उसे भी छान के तैयार कर लूँगी। ये देखिए भी कितनी ज़्यादा झाग आ रहे हैं ना, जैसे जैसे झाग खत्म होते जाएंगे दाल ऊपर आते जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, आप इस नमकीन को ना एक बार बना के महीनों तक मतलब खा सकते हैं। जब भी मन करे कुछ तीखा चटपटा मतलब खाने को तो ज़रूर एक बार इस हेल्दी सा नमकीन को घर पे ट्राई कीजिएगा, सभी को बेहद पसंद आएंगे। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे ले ली हूँ दस से बारह करी पत्ता और करी पत्ते को मैं भी मतलब इसे फ्राई कर लूँगी। इससे ना और भी ज़्यादा मतलब नमकीन चटपटा लगता है खाने में। तो देख सकते हैं मेरा करी पत्ता भी फ्राई होकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा एकदम से क्रिस्पी करारी चने दाल फ्राई होकर तैयार हो गई है। ये देखिए इसकी आवाज़ है। तो मैं एक दाल को भी तोड़ के भी दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। आप चाहे तो सिर्फ चने दाल का भी नमकीन बना सकते हो, वो तो बनाना और भी आसान है। इसमें ना मतलब ज़्यादा कुछ भी नहीं मिल मतलब डालने की ज़रूरत पड़ती है। हल्का सा काला नमक डाल दें, चाट मसाला पाउडर डाल दें और एकदम से आपका चटपटा नमकीन बनके तैयार हो जाती है। तो है ना फ्रेंड्स, नमकीन बनाना घर पे एकदम से आसान। तो चलिए अब मैं इसमें मिक्स वाली नमकीन बनाना स्टार्ट कर लेती हूँ। तो मैं यहाँ पे सबसे बड़ा ले ली हूँ एक थोड़ा सा मतलब मिक्सिंग बाउल और उस मिक्सिंग बाउल में डाल दूँगी चने वाली दाल जो मैंने फ्राई करके रखी थी और मूंगफली के दाने। उसके बाद ना मैं इसमें डाल दूँगी स्वादानुसार के इतना काला नमक, एक चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी चाट मसाला पाउडर, आधी छोटी चम्मच मैं इसमें डाल दी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक छोटे चम्मच मैं इसमें डाल दिए अमचूर पाउडर और सारे करी पत्ते को डाल दी और अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथों से ना मैं सभी नमकीन को मिला लूँगी। तो फ्रेंड्स अगर आप इस नमकीन को गेस्ट को देंगे ना खाने के लिए तो वो ना आपकी तारीफ़ें करते रह जाएंगे, मतलब उन्हें पता भी नहीं चलेंगे कि आप इसे घर पे बनाए हो। स्वाद से तो बिल्कुल भी पता नहीं चलता है और इतनी ज़्यादा टेस्टी चटपटा लगता है ना, अगर एक बार खा लेंगे तो लगेगा क्या बार बार यही नमकीन को बनाऊं और स्टोर करके रखूं और खाऊं। तो देख सकते हैं मेरा एकदम से टेस्टी चटपटा लाजवाब नमकीन बनके तैयार है। तो कैसे लगी मेरी नमकीन की रेसिपी एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा और एक बार ज़रूर घर पे ट्राई कीजिएगा। So bye.